आज हमारे पीछे पड़ा हुआ है SKBD toilet और मैंने भी ठान लिया है आज हम लोग SKBD toilet को मारकर ही रहेंगे। हमारे साथ MINION का टीम है, इसीलिए हम लोगों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। MINION ने इस ब्रिज पर ट्रैप लगा दिया है और देखते हैं SKBD toilet पर इस ट्रैप का कोई असर पड़ता है या फिर नहीं। मैं इसे एरो से भी मारने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन एरो का इस पर कोई भी असर नहीं हो रहा है। लेकिन हमें घबराना बिल्कुल भी नहीं है। ये क्या, इसने तो ट्रैप को डिस्ट्रॉय कर दिया, यानी कि अब मुझे कुछ और सोचना पड़ेगा। ये SKBD toilet बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है, तो फटाफट चलते हैं और हमें किसी घर में छुपना पड़ेगा। और यहाँ पे एक कैरेक्टर है, हम लोग इसकी हेल्प ले सकते हैं। और जब मैंने इसे सारी बात बताई तो ये मेरी मदद करने के लिए तैयार हो चुका है और इसने हमें और हमारे टीम को एक एक आयरन का शॉट दिया है। इसने मुझे दो शॉट दिया है, एक शॉट को मैं फटाफट से फेंक देता हूँ और चलेंगे फटाफट से उसी SKBD toilet से फाइट करने के लिए और देखेंगे कितना ज़्यादा हम लोग को मज़ा आता है इसे मारने में। अब हम लोग चार चार बंदे हैं और वो SKBD toilet अकेला है। हम चारों मिलकर इस SKBD toilet को मार सकते हैं। ये क्या, ये तो हमारा टीम का एक कैरेक्टर ही मर गया, यानी कि हम लोग इसे आयरन के स्वॉर्ड से नहीं मार सकते। अब हमें कुछ और सोचना पड़ेगा और इसके लिए मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा। पहले हम लोग कुछ देर के लिए यहीं पर छुप जाते हैं और यहाँ पे लेडर लगा हुआ है। लेडर की मदद से हम लोग पहले ऊपर चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर रहना सेफ वाली बात नहीं है, क्योंकि SKBD toilet ने हमें देख लिया होगा, इसलिए हम लोग ऊपर आ चुके हैं। नीचे झाँक कर देखते हैं SKBD toilet आया है या फिर नहीं, और यहाँ पे SKBD toilet आ चुका है, इसीलिए मुझे यहाँ से भागना पड़ रहा है और वो मेरा पीछा नहीं छोड़ने वाला है। अब हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, मुझे किसी टनल में जाना होगा। लेकिन यहाँ पे टीएनटी है, मैं क्या करता हूँ टीएनटी को एक्टिवेट कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे SKBD toilet आएगा उसे खतरनाक वाला डैमेज पड़ने वाला है। देखते हैं क्या सीन होता है। ये क्या, टीएनटी ब्लास्ट तो हुआ लेकिन SKBD toilet को कुछ भी नहीं हुआ। अब हमारे पास सिर्फ एक ही रास्ता है, हम लोग चलते हैं टनल के अंदर। लेकिन वेट, इस तरफ से दो कैरेक्टर आया है, मैं इससे हेल्प ले सकता हूं SKBD toilet को मारने के लिए। इसके बदले में मेरा फ्रेंड इसे बहुत सारा गोल्ड दिया है ताकि ये SKBD toilet से फाइट करे। हम सब यहीं रुक कर देखेंगे, ये दोनों अपने आप जाएगा SKBD toilet से फाइट करेगा। तो अब देखते हैं क्या होता है। इन दोनों ने उस पर अटैक कर दिया है काफ़ी खतरनाक तरीके से। ये क्या, एक कैरेक्टर उसका मारा गया और दूसरा कैरेक्टर डर की वजह से यहाँ से भाग गया। अब हमारे पास कोई भी रास्ता नहीं है, फटाफट चलते हैं नीचे टनल के अंदर और देखते हैं टनल के अंदर क्या कोई मुझे ऐसा चीज़ मिलता है या फिर कोई कैरेक्टर ऐसा मिलता है जो कि SKBD toilet को मार सके, क्योंकि SKBD toilet को मारना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को ट्राई किया लेकिन SKBD toilet को कुछ होता ही नहीं है।
बिल्कुल भी कुछ भी नहीं होता है। इसीलिए हम लोग पूरा का पूरा यहाँ पे लाचार हो गए हैं। चलो कोई दिक्कत नहीं, आगे चलते और देखते हैं क्या सीन होता है। यहाँ पर दो दो वर्कर है और मेरा फ्रेंड इसे एक्स और पिकेक्स डायमंड का दिया है और मेरे फ्रेंड ने कहा है इसके बदले में इस रास्ते को ब्लॉक कर दो, क्योंकि यहाँ पर एक खतरनाक सा स्किबिडी टॉयलेट आ रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है और ये दोनों मान गया और कर भी दिया है। लेकिन हम लोग इसके दीवार पे भरोसा नहीं कर सकते, इसका ब्लॉक भी हो सकता है स्किबिडी टॉयलेट डिस्ट्रॉय कर दे। इसीलिए सामने एक पोर्टल मुझे दिख रहा है जो कि नेदर पोर्टल है। हम लोगों को नेदर के अंदर चले जाना चाहिए। वेट करते हैं कुछ देर तक। और ये क्या, स्किबिडी टॉयलेट यहाँ पर आ गया और इसने सारे दीवार को डिस्ट्रॉय कर दिया। तो फाइनली हम लोग नेदर पोर्टल से नेदर के अंदर आ चुके हैं। अब हमें सीधा चलना है, लेकिन सीधा हम लोग ऐसे नहीं जा सकते, हमें इलेक्ट्रा चाहिए और इसमें हमारी फ्रेंड मदद कर सकता है यहाँ पर। तो फाइनली मुझे इलेक्ट्रा दे दिया है। अब हम लोग फ्लाई करके चलते हैं नीचे, क्योंकि नीचे एक हाउस है जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है, वहाँ पर विच रहती है, वो मेरी हेल्प कर सकती है। तो फटाफट चलते हैं, देखते हैं क्या सीन होता है। तो फाइनली हम लोग इस हाउस के पास पहुंच चुके हैं। इसके अंदर विच भी है, इसके अंदर जाते हैं और इससे हेल्प मांगते हैं कि स्किबिडी टॉयलेट हमारे पीछे पड़ा हुआ है और उससे क्या उसे मार सकता है। अगर ये मार सकता है तो काफ़ी ज़्यादा हम लोग को मज़ा आएगा। फटाफट से नीचे चलते हैं। ऑल राइट गाइस, हम लोग अंदर आ चुके हैं। जैसे मैंने इसे बोला, ये पूरा का पूरा मना कर चुका है और यहाँ से भाग गया। मुझे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं, अब हम सबको ही कुछ करना पड़ेगा। और मेरे फ्रेंड को एक पॉइजन मिला है जो कि पूरी तरीके से स्प्लैश है। देखते हैं क्या यह स्प्लैश इस पर करता है तो स्किबिडी टॉयलेट पर कुछ असर पड़ता है या फिर नहीं। ये क्या, इसका आकार तो कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया। अब तो ये पहले से कई गुना ज़्यादा खतरनाक हो चुका है, इसलिए हम सबको यहाँ से भागना पड़ेगा। तो फटाफट चलते हैं यहाँ से। काफ़ी ज़्यादा हम लोग डरे हुए हैं क्योंकि स्किबिडी टॉयलेट हमारे पीछे पड़ा हुआ है और हम लोग फ्लाई करके यहाँ पर आ चुके हैं। यहाँ पर एक ब्रिज है और यहाँ पर एक अच्छा सा ट्रैप लग सकता है। इसकी जिम्मेदारी मैं इस MINION को देने वाला हूँ कि ये अच्छी तरीके से ट्रैप को लगाए, ताकि जब भी यहाँ पर स्किबिडी टॉयलेट आए तो यहाँ से हमारी ओर बिल्कुल भी ना आ सके। और यहाँ पर एक टीएनटी भी इसने लगा दिया है। तो फटाफट से हम लोग इस तरफ हट जाते हैं। वो फटाफट से ब्रिज को डिस्ट्रॉय करने वाला है टीएनटी। तो फाइनली ब्रिज को डिस्ट्रॉय कर दिया है टीएनटी, लेकिन मुझे नहीं लगता स्किबिडी टॉयलेट को रोक पाएगा कोई, क्योंकि वो फ्लाई भी कर सकता है और भी कई चीज़ कर सकता है। इसीलिए मुझे उस पोर्टल के अंदर से यहाँ पर आना पड़ा। हम लोग आ चुके हैं कि पिरामिड के अंदर और ये MINION का ही फ्रेंड है, इसे बोल जल्दी से नीचे लेडर फेंकने के लिए ताकि हम लोग जल्दी से ऊपर जा सके। और जैसे यहाँ पे स्किबिडी टॉयलेट आएगा उसके सर पर हम लोग बहुत सारा ब्लॉक गिराने वाले हैं, जिसकी वजह से वो स्किबिडी टॉयलेट इसी के अंदर दब जाएगा और हम लोग पूरा का पूरा सुरक्षित रहेंगे।
तो सब कुछ प्लान के मुताबिक ही हो रहा है। हम लोग ऊपर आ चुके हैं, अब देखते हैं क्या सीन होता है। और नीचे स्किबिडी टॉयलेट आ चुका है और पिरामिड में जितने भी ब्लॉक था सारा का सारा नीचे गिरा दिया है। अब देखते हैं क्या होता है। अभी भी स्किबिडी टॉयलेट जिंदा है और वो किसी भी ब्लॉक, ब्लॉक को डिस्ट्रॉय कर देता है। अब हमें यहाँ से भी निकलना पड़ेगा। हम लोग एक डिजर्ट के अंदर हैं क्योंकि पिरामिड हमेशा डिजर्ट में ही होता है। तो फटाफट से बाहर चलते हैं क्योंकि मुझे पता है वो स्किबिडी टॉयलेट किसी ना किसी तरीके से बाहर ज़रूर आएगा। अब हम लोग एक ऐसी मुसीबत में पड़ चुके हैं जहां ना ही छुपने का रास्ता है और ना ही भागने का जगह है। हम लोग दोबारा से वहीं आ चुके हैं जहां से हम लोग भागे थे। यहाँ फिलहाल के लिए एक ट्रैप लगा रहे हैं, देखते हैं क्या होता है। और यहाँ पर MINION ने एक कैरेक्टर रख दिया है, इसे उम्मीद है कि वो स्किबिडी टॉयलेट को अपने झांसे में फंसा लेगा। इसने टीएनटी का ट्रैप लगाया है, लेकिन मुझे नहीं लगता टीएनटी से स्किबिडी टॉयलेट मरने वाला है, क्योंकि हमने पहले भी ट्राई किया था उसे मारने के लिए, लेकिन वो मरा ही नहीं। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अगर ये कोशिश करना चाहता है तो हम लोग इसे रोकेंगे नहीं। अब देखते हैं क्या सीन होता है। और ये टीएनटी को ब्लास्ट करने वाला है, अबे जल्दी से ब्लास्ट कर दे। अब ये ब्लास्ट करेगा और यहाँ पे एक्टिवेट करने वाला है। इसने एक्टिवेट कर दिया, लेकिन इसका अच्छी तरीके से जुड़ा हुआ नहीं था, इसीलिए उसे वहाँ जाकर एक्टिवेट करना पड़ा। अबे वहाँ से जल्दी भाग, तू भी मर जाएगा, निकल वहाँ से जल्दी। ये क्या, MINION मर गया और स्किबिडी टॉयलेट अभी भी जिंदा है। चलो कोई दिक्कत नहीं है, हम लोगों को यहाँ से भागते रहना है, फटाफट चलते हैं। और जहाँ तक मुझे लगता है मेरे पास कोई भी आइडिया नहीं है, तो हम लोग क्या करें, एक बार पेड़ पे चढ़ के देखें क्या हो सकता है हम लोग पेड़ पर सुरक्षित रहेंगे, क्योंकि पेड़ थोड़ा ऊंचाई पर रहता है। तो चलो चलते हैं फटाफट से पेड़ के ऊपर और देखते हैं पेड़ के ऊपर क्या मुझे स्किबिडी टॉयलेट कुछ करता है या फिर कुछ नहीं करता है। ऊपर जाकर ही पता चलेगा। हमारे साथ दो दो MINION हैं जो कि हमारा टीम है। तो फाइनली हम लोग ऊपर आ चुके हैं और नीचे स्किबिडी टॉयलेट है, वो हम सबको घूरे जा रहा है, घूरे जा रहा है, लेकिन वो हम सबको कुछ भी नहीं कर रहा है। इससे ये साबित होता है जब तक हम लोग पेड़ पर रहेंगे तब तक ये स्किबिडी टॉयलेट कुछ भी नहीं करेगा, लेकिन कब तक हम लोग पेड़ पर रह सकते हैं। और उसने जैसे ओके गाइस, ये स्किबिडी टॉयलेट यहाँ से जा रहा है। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट में बता देना। वीडियो को लाइक करके चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लेना।